राहूल गांधी कांग्रेस के लिए राहूल नहीं राहू बन गए इसलिए पूरे देश में तो अमरत काल चल रहा है कांग्रेस में राहू काल चल रहा है कुछ यूँ सियम शिवराज ने कॉंग्रेस निता राहूल गांधी को आड़े हां ठो लिया राहूल गांधी को राहू बताते हुए मुख्यमंतरी ने राहूल पर OBC वर्क का अपमान करने का आरोप लगाया है जाहिर है कि इस साल विधान सबाद चुना होना है ऐसे में एक बार फेर बीजेपी ने राहूल गांधी के बयान को अधार बना कर OBC वर्क को साधना शुरू कर दिया है अहिंकार में आके उन्होंने पिछड़ों को गाली दी और गाली भी ऐसी कि पूरी की पूरी जाती को उन्होंने चोर बता दिया यह एहिंकार नहीं है तो क्या है राहूल गांधी बताएं और उसके बात कर रहा है वो माफी नहीं मांगेंगे यह तो चोरी भी है और सीना जोरी भी है अभी तो किवल सांसदी गई है और बंगला गया है कांग्रेस ने अगर पिछड़ों से टकराने की कौसिस की तो एक दिन कांग्रेस का अस्तित्व भी चला जाएगा OBC के बहाने एक दूसरे को घेरने की ये जद्दो जहद कोई नई बात नहीं है कांग्रेस भी OBC मसले को भली भांती समझ रही है यही वज़य है कि महाराष्टर के पूरो मुख्यमंतरी प्रित्विला चौहान ने भुपाल में इस मसले पर कॉंग्रेस का पक्ष रखा और राहूल गांधी को बचाते न जराए कोला के सभा में राहूल जी ने तीन चोड़ों के नाम लिया थे उन्होंने का थे कि इनके नाम निरम मोधी ललीट मोधी नरेंद्र मोधी का भी नाम लिया था तो क्या निरम ये मोधी लोग यह उब以上 है क्या जो यह अच्छे का करता सुरुप में पुर्नेश मोधी है और बनिया है मद्रप्रदेश में OBC वोटर्स चुनाओं में जीत हार के बीच एक बड़ा अंतर पैदा करते हैं क्योंकि प्रदेश में करीब इंक्याउन्फिस दियाबादी OBC है प्रदेश की 230 विधान सबा सीटों में से 120 से जादा सीटों पर OBC वर्क का सीधा दखल रहता है BJP के 49 विधायक भी OBC से ही है यहां तक की MP में BJP का CM चहरा शुराज सिंग चौहान भी पिछडा वर्क से ही है इसलिए एक बार फिर राहुल गांधी के बहाने OBC को साधने की कवायद BJP ने तेज कर दी बंसल न्यूज के सवाल क्या राहुल गांधी के बहाने फिर OBC को साधने की तयारी है सवाल नमबर दो, क्या OBC के मुद्दे पर BJP ने कॉंग्रेस को फसा दिया है सवाल लंबर ती, क्या विधान सबस चुनाओं से पहले कॉंग्रेस से इसकी काट निकाल पाएगी? संदर्ब में अपमान जनक भाशा का प्रयोग और मानहानी के उसी मामले में जिस तरह से उनको दो वर्ष की सजा सुनाई गई है और उसके बाद उनकी सांसदी गई और तमाम मसले हैं लेकिन बीजेपी जानती है कि इस विशय को अगर चुनाओं तक जीवित रखना है तो सिर जब तक कि ये कोई political messaging इसके साथ नहीं जुड़ेगी है तब तक कि ये मसला और धारदार बीजेपी के लिए और खासतोर से चुनाओं है क्योंकि OBC एक ऐसा वर्ग है जो पूरे देश में हर राज्य में और व्यापक तोर पर पूरे देश में बड़ी संख्या में है और तोर से ग्रामीन इलाकों में OBC समुदा है न सिर्फ निरनायक भूमिका में है आर्थिक संपन्नता की शिर्णी में भी खड़ा है और गाउं में पंचायत चुनाओं से लेकर कस्बों में नेत्रुत्तु की बागडोर जिस भी राजनीतिक दल की बात हो मतिप्रदेश में देखेंगे कि OBC निताओं का एक तरह से दब-दबा है तो इस वर्ग को अपने साथ लाकर कॉंग्रेस पर निशाना साधना इसकी एक तयारी राष्ट व्यापी स्तर पर बीजेपी की हुई और उसी कड़ी में मतिप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान जी उधर कॉंग्रेस पहले से ही चुनोतियों से जूज रही है और अब तो अपने सीर्ष नेता को लेकर भी वो परिशानियों में उलजी है ऐसे में ये मसला कितना कारगर या इसका कितना असर या असर नहीं होगा तमाम बाते हैं जो आज हम इस डिबेट में करेंगे जो मेहम करता हूं दिनेश गुपता जी है वरिष्ट पत्रकार और राजनीति कुसलेशक उनका भी स्वागत है दिनेश जी पहली टिपनिया आपकी किस तरह से देखते हैं आप इस मसले को राहुल गांधी के साथ उनकी जो मुश्किलें और चुनोतियां जो बनी है अब उसके साथ और OBC को लेकर भी BJP हमलावर है कॉंग्रेस पर राहुल गांधी पर जी कॉंग्रेस के पास कोई रणनीती तो हमें कभी दिखती नहीं है राहुल गांधी उनके सीट सिनेता अदालत के एक आदेश पर संकट में फस जाते हैं सांसदी चली जाती है तो पार्टी ठीक तरह से अपना पक्षवी जनता के बीच नहीं ले जा पा रही है कि क्या मुद्दे हैं उसके अपोजिट जो उनकी मुख बिरोधी पार्टी है वो लगातार उसी में से सारे मुद्दे तलास कर रही है जिनके कारण राहुल गांधी की सदस्ता गई या राहुल गांधी को सजा हु चाहे वो कानून का मसला हो, अदालत के आदेश का मसला हो, या फिर जो है, OBC बर्क के नेताओं से जोड़ने का मामला हो, तो इस पूरे मामले में भारती जनता पार्टी कोई भी मौका नहीं छोड़ रही, आप सावरकर जी का जहां जिकरा है, तो उन्होंने मी सावरकर का भी एक भारती जनता पार्टी ने उसका कैमपेंड चला दिया, कि हर आदमी उसको जो है, अपने वाल पर लगाए हुए है, तो यह जो OBC का मसला है, मद्द प्रदेश हो, राजिस्थान हो, गुजरात हो, जो हिंदी स्टेट है, जहां बहुत एफेक्टिव है, आमने देखा न कि OBC बहुत निर्णायक होते हैं, और यह OBC का मसला पंचाय चुनाओ, नगरी चुनाओ के समय भी कॉंग्रेस के साथ उल जा था, लेकिन कॉंग्रेस को वो फाइदा नहीं मिला, जिस तरह का वो फाइदा उठाने की उमीद कर रही थी, तो यहां एक तो सिवराज जी का चे आँ, अशीज जी अब BJP हमलावर है, OBC को कथित रूप से टार्गेट करने के मसले को लेकर, और इसका सिरा तलाश लिया गया है राहूल गांधी जी के उसी बयान से, जिनको लेकर उनके खिलाप मानहानी के मामले में सजा हुई है, क्या BJP के आगे और रणनीती है, क्या य आँ में ये मसला कथित रूप से OBC के अपमान का, BJP ताकत से उठा कर मैदान में जाएगी? देखिए शरत जी, भारत में विगत कुछ वर्षों से, जाती बात को लेकर राजनिती बहुत जादा होती है, और मैं ऐसा मानता हूँ, इसके कारण कोई नेता इससे अचुता नहीं रह जाता है, जहां तक बात मानने वर नरेदर मोदी जी की है, हर व्यक्ति किसी ने किसी परिवार में जन्म लेता है, उसकी कुछ जाती होती है, लेकिन नरेद मोदी जी ने पूरे भारत की जन्ता को अपना परिवार मानकर वो नगाता पिछले नो वर्षों से एक प्रधान मंत्री के रूप में काम कर रहे है, चुकि जब व्यक्ति किसी परिवार में जन्म लेत है, किसी जाती में उसका जन्म होता है, वो काम करता है, तो उसके सामाजिक लोगों के या उस वर्षों के लोगों का भी वो एक आइडियल होता है, चुकि माजनी मोदी जी हो, शिवरात जी हो, यह तो पुरे प्रधेश उन्देश के लिए एक आइडियल लेकिन जब उनके से तालुक रखते थे जो उस वर्ग का प्रस्थित करते थे जो मोदी जी को चाहते थे उन लोगों की भावना आहत हुई और वो न्याले की शरण में गए और एक आपराधिक प्रकरण के मात्यम से राहूल गांदी को सजा सुनाई गई होता तो यह कि अगर उन्हें अपनी ग लेकिन उन्हें गलती को स्विकार नहीं किया उसके कारण उन्हें की लोकसवागी सबस्ता भी और कई ने कहीं को पिछला वर्ग की राजडेति करने वाले नेता है उनको भी इस बयान को लेकर रहूल गांदी से बात अवश्च्य करना चाहिए उनका अगर बहुत सीनियर ल सुरेश राजे जी आपकी तरफ में आता हूं अब मसला बिलकुल साफ है कि बीजेपी अब इसे बहुत ताकत से OBC राजनीती से जोड़ कर इस मसले को चुनाव मैदान में भी उत्रेगी तो अब इसने उसको दोहरी धार देने की कोशिश की है इस मुद्दे को प्रुधान मंत्री जी के कथित अपमान के विशे से भी इसको जोड़ा है और दूसरी तरफ इसको कथित रूप से OBC के अपमान से भी जोड़ा है क्या कहीं है तो अब इससे सुन रहा है तो अब इससे हैं जो प्रदेश के मुखिया सम्मानी मुद्मंत्री जी ने कहा तो मैं उस बात का जवाब देना चाहूंगा के रहुल जी कांग्रेस के लिए रहु बन गए जिए मैं कह रहा हूं मैं इसके उल्टा कह रहा हूंगा कि सिवराज जी भाजपा के लिए रावू छे रावू हैं आगे होने वाले भी हैं दूस्वज्जार अठारा में इन्हीं के चेरे पर चुनाओ आरी थी भाजपा और जिसका यह दम भर रहा है ना जूटी बात को लेके कोई दिक्कत नहीं है 6-8 महिले वाज जन्ता वो त्यकर देगी कि क्या जन्ता चाहती है अब आती है पिसे किसका अपमान करने की तो बेजी मैं आके माते में से पूछना चाहता हूं राहूल जी ले क्या का भाई ललित मोधी कौन कौन आप प्ताये ले कोन वी से कहो तो यह कहना और दिखिए यह हमारी व्हासा में हमारे चंबल चेत्र में होता है चेत्रा का भूत बनाना चेत्रा का भूत हम उससे कहते हैं यह जब पक्ची उसमें आते ना ख़डी फथल में ने चेत्रा बोध बनाके खड़ा कर देते हैं तो बारती एकयोंजा पार्टी ये चैत्रा का भूध बनाने की कोज़िस कर रही ना OBS के नाम पर ये जनता सब जानती है ड़नता जवाब देगी और जिस बात को लेकर ये इतरा रहें जाना दिन दूर नहीं है जम से लाएं जितनी खर सकते हैं खोसिस कर लें OBC का अफमान की बात कर ले की प्रदान मंत्री के अफमान बात करें प्रदान मंत्री जी ने किस-किस के बारे में क्या नहीं बोला कभी उसके बारे में विचार किया सौनिया जी के बारे में क्या नहीं बोला उसके बारे में बात हुई पर्मार के बारे में क्या नहीं बोला कभी उसके बारे में बात हुई भारती जन्ता पार्टी जीरो पर खड़ी है भारती अन्ता पार्टी विकास की बात नहीं करती, भारती अन्ता पार्टी महंगाई की बात नहीं करती, अगर भारती अन्ता पार्टी कोई बात करती है, तो सिर्फ और सिर्फ विवादित मुद्दों पर बात करती है, हम भारती अन्ता पार्टी का सामना करने तयार है, चाह लोटता हूं आपकी तरफ दूसरे राउंड पर हम फिर एक एक क्वेस्टेनेर के साथ फिर लोटेंगे दिनेश जी अभी विकास की बात कर रहे थे सुरेश राजे जी महत्पूर्ण बात इस समय क्या लगती है आपको कि क्योंकि हमने देखा इंडिरा गांधी बहुत ताकतवर लीडर रही लेकिन 77 में उनको भी हार का सामना करना पड़ा और मसले कई थे बहुत सारे मसले थे आपातकाल था तथा कथित मनमानिया थी इसके सा संजय गांधी जी उनके पुत्र रहे उनके उनको लेकर भी आक्षे पर आरोप लगे लेकिन कोई मजबूत मुद्दा अगर आप किसी भी सरकार या उसके मुखिया के खिलाफ खड़े होने की कोशिश करते हैं राहुल जी को क्या आपको लगता है कि strategy क्या होनी चाहिए strategy य है लेकिन जहां आपको लगे कि यहां अगर हमने नहीं जुका तो हमारा दूसरे कानूनी और संवैधानिक प्रावधानों के तहट भी नुकसान हो सकता है वहां क्या उनको बचकर निकलना उनके लिए उचित नहीं होता निश्चे तोर पर देखे राजनीती में आप एनी कई बार एक कदम आगे पीछ बढ़ाते हैं तो दो कदम पीछे भी कीचने पड़ते हैं लेकिन राहुल गांदी जी कि आप सुरू से राजनीती देखिए जब से वह राजनीती में हाए हैं वो एक रिजिड तरीके से से यह जो महत्पूर्ण संक्टन थे कांग्रेस पार्टी कि वह कहीं ना कहीं कमजोर हुए फिर उनके हिसाब से जो लीडर से होनी चाहिए राज्यों में वह बहुत ज्यादा कोई असरकारक नहीं रही तो उनको सबसे पहले तो ज़रूत यह थी कि वह पहले अपने जो आप से मुद्दे बताएगी जो कोई जमीनी नेता होगा तो वो अपने हिसाब से मुद्दे बताएगा कि इलेक्शन के साब से क्या एफेक्टिव है जै किसी चीज़ बेर आप माफी मांगने से बस सकते हो तो आपको बचना चाहिए क्योंकि वह बहुत महत्पूर्ण क्या कि आपने माफी मांगी है तो यहां जो मौझूदा राजनीती यह उसको राहुल गांदी समझ नहीं पा रहे हैं वो उनको लगता है कि वो जो कह रहे हैं वही सही है और वही उनका जो रवाया है वही कांव्रेस के लिए घातक होता जा रहा है यह बड़ा सवाल है कि क् और उनकी टीम हम ये नहीं कहते कि उनकी विजडम या उनकी बुद्धिमता पर सवाल उठाने वाला मीडिया या चौथा स्थम्ब कोई टिपणी कार एहम हो सकता है लेकिन अपनी राय रखने का अधिकार सभी को है तो एक सवाल तो ये जरूर है कि क्या इस समय रणनीती ये होती कि आप जिस तरह के मसलें हैं जनता से जुड़े हुए चाहे वो महगाई की बात कर लें आप या सरकार के तौर तरीकों की बात कर लें आप उस पर आते या इस तरह से आप आगे बढ़ते आचीज जी ये बताइए मुझे कि ये जो मुद्दा आपने इसको जोडने की कोशिश की है OBC से जिस तरह से अभी सुरेश राजे जी भी कह रहे थे और उसके पहले सीनियर कॉंग्रेस लीडर पृत्वी राज जी भी ये बात कह रहे थे कि जिन नेताओं के नाम नेताओं से उन्होंने शामिल किया उसमें प्रदान मंत्री जी को छोड़कर बाकी लोग OBC समुदाय से नहीं है बलकि दावा तो यह भी है कि याचिका करता भी OBC समुदाय से नहीं है ऐसे में यह मसला आपका स्टैंड कितना करता है कि देखिए मोदी जी के परिवार के बारे में सब लोग जाते हैं और जिस तरह से उन्होंने मोदी सर्णेम का उपयोग किया इस बात के लिए अज की तारीक बगर मोदी शम्द की आपात करोगी तो लोगों का संकेत नहीं मोदी जी की तरफ भी जाएगा क्यूंकि वो नाम और वो ब्राण अपने आप में कंतर राश्चे इसतर का नाम और ख्याती प्रावति बेक्ति तो बंचुका है और इसलिए जो उस जाती के लोग है कहीं कर आप किसी को साजली कुरूप से अगर टारगेट करोगे तो सवाधे कि उस समाज के जो लोग है उनकी भावनाया को पहुंचेगी और इसलिए नरेत मोदी जी की जाती को या नरेत मोदी जी को लेकर इस तरह से हाउदादी ने टिकपड़ी की कही ने गही वो ओबीची पर एक पहुत कठोल टिकपड़ी गई और इसकारण से आपने देखा उसके ब परग में इस बात को लेकर बहुत आप्रोश है मांदी मुक्ष्यमंत्री जी ने आज इस मामले में अपना बयान दिया ही है कॉंग्रेस के नेता उसको मामले में माफी बंगना चाहिए सुरेज जी जैसे हम शत्रंज में देखते हैं कि हमेशा आप अपने जो उच्चितर स्तर के मोहरे होते हैं चाहे आप राजा की बात करें या रानी की बात करें आप उनको हमेशा बचाते हैं आप अगर ताश की बात करें तो वहां भी यही कोशिश होती है कि आप अपने मह तो पूर्ण कार्ड को बचा कर चले रणनीती फिर वही प्रशन है कि रणनीती क्या यह नहीं थी कि राहुल गांधी अपने को कुछ ऐसी उल्जनों की तरफ न ले जाए जिसका फाइदा कितना मिलेगा यह तो वक्त बताएगा लेकिन नुकसान यह है कि संसद में अब आप पूरी कॉंग्रेस आरोप लगा रही है कि इसके पीछे बीजेपी की कोई दृष्टी या सोच है लेकिन यह समय क्या खुद अपने टॉप लीडर को संकट में डालने का है या उनकी खुद की सोच से आप संकट पैदा कर रहे हैं इस पर आपकी राए बहुत एहम है कि अधिक दुवेदी प्रेड़ा है हमारा यह है कि अधिन जन्ता पाई कि अभी जितने जो है कि इस पर भार जाल से उपन की लोगें पैंजन देंगे घंजन की जरो सपड़ की है साथ साल सकते लोग देंगे उसको आप देंगे लिए तरह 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 की एक कि आपकी इंतवाटी की भौकलाने जाता है को एक वाल जीका आया तो वो कोई मामला इसना जम्मीर थाल है और जिस याट का करताने है जिस मामले में रुप रोभ देती है इसले रहाता था फिर वही याट क्या करताने है उसी मामले को दुबारा से ओपिंग कराया है पर इसनि जंडवाजी में हम कुछ संविधां में भी ये स्रावधान है, कामूर में भी ये स्रावधान है, एक महिने तक हम अपीरविन जास पेते, लेकिन सरकार में क्या जिया है, बनाए एक महिने का इस तर जाए करने की जगा, जोदूने सनत्ना वर्खास, अब आयाओ बं पुर्पूर मंत्री पंगला कहले हैं राज्यों में यह दोरा मापदन नहीं चलेगा और किसी भी तरे का अटकंडा माजपा अपना में नहीं है हम देवलें की बात पर जुटने वाले नहीं हैं अगर हमको जोरा को जल्सी हुई है एक बाव में हजार वार जल्सी मंना देगे लेकिर अगर भारती एक्सा पार्टी चाहे के चुआ जरा के संग़ा के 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 नहीं है परसिती दोगेदा कि की वात नहीं है। यह पुरी कॉगनेवी जुछ केहितु दसते है। पॉमेंट लेता हूँ जल्दी से वक्त कम है मेरे पास वक्त बहुत कम है वक्त बहुत कम है दिने जी बड़ा सवाल ये है कि नब्वे में लालकृष्ट अडवानी रथियात्रा लेकर निकले 77 में जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद 80 में जब फिर इंदिराजी लोटी तो उसके पहले बिहार में कथित रूप से दलितों पर हुए किसी अत्याचार के मसले को लेकर उन्होंने एक दूर दराज के गाउं की यात्रा की और जहां ये भी कहा जाता है कि कीचल काफी था तो कहीं से हाथी की विवस्था करके वहां बैठकर उनको उस गाउं तक पहुचना पड़ा जो बहुत दुरूह गाउं था यानि मुद्दा अगर नेता से खुद जुड़ जाता है तो शायद उसका प्रभाव कितना होता है ये विसलेशन का विशय है चाहे वो अटल जी स से जुड़े या इंदिरा जी से जुड़े व्यक्तिगत तोर पर तो आपको क्या लगता है कि ये भी एक बीजेपी के ट्रैप में कॉंग्रेस आ जाती है कि कॉंग्रेस राहुल जी को लेकर ही उलज गई है समय जबकि चुनाव नजदीक हैं विदान सभा के भी लोग सभा रही है कि उसने जो चीज मंच से कही उन्होंने राहुल गांदी ने वो थी क्या और निर्णे क्या है आप देखिए कि कॉंग्रेस पार्टी तुरट ट्रैप में आ जाती है और सफाई देने लगती है नि वो ओवी सी के मसले को जितना जबाब देगी जितना बचाओ की कु उठाये था वो मुद्दा फिर पीछे खिसक जाएगा जिसको लेकर राहुल गांदी लगातार हमला वरें संसद में भी हैं उन्होंने संसद में भी बयान दिये सबी जगे दिये लेकिन जो कॉंग्रेस पार्टी की एक वाई सोना चाहिए नीचे तक वो देखने को नहीं मि चाहती है कि प्रधान मंत्री की आलोचना कॉंग्रेस करे और उसमें वो मानक भी काफी नीचे के अगर इस्तेमाल करती है तो उससे बीजेपी को और फायदा होता है क्योंकि समय यह आंकड़े भी बताते हैं तथि भी बताते हैं और राश्टी अंतर राश्टी इस तर के उसको भी और उसकी पाठी को भी फायदे में पहुंचाती है तो इस समय रणनीती क्या होनी चाहिए प्रधान मंत्री की आलोचना या उन मुद्दों को लेकर आगे बढ़ना और अपने को सुरक्षित रखना और संसद में अधिक से अधिक समय लेने की कोशिश करना ये मु पढ़ने वाली अगर कोई पार्टी है कोई संगठन है तो वह कॉंग्रेसी है और शुक्रिया दिरेज जी बहुत धन्यवाद सुरेश राजे जी बहुत धन्यवाद आशी शर्मा जी आगे देखिए चात्र कल आज का मुद्दा रूठा है तो मना लिए नमस्कार